हलो दोस्तो फिस पालन पूर में आपका स्वागात है दोस्तो आज हम तर्चा करेंगे कि अगर आप मशली पालन का बिजनेस करने का प्लान कर रहे हैं या फिर आप अल्डेडी मशली पालन बिजनेस कर रहे हैं और आप एक फ्रॉफिटेबल फार्मर नहीं है तो आपको कौन सा रास्ता अपनाना चाहिए, यानि कि कैसे ट्रेनिंग लेना चाहिए, कहां से ट्रेनिंग लेना चाहिए, जैसे कि आप एक सफल फार्मर बन सके, ठीक है, तो जैसा कि दोस्तों हम सभी जानते हैं कि मचली पालन में हमारे देश में आंधर परदेश या फिर बंगाल जितना आगे हैं उतना कोई भी राजी नहीं आगे हैं मतलब ऐसा है कि पूरे देश में आंद्रे परदेश और बंगाल ही मचलियों का सप्लाई करता है ठीक है तो फिर वो लो कौन सा तकनिक यूज करते हैं क्या तरीका अपनाते हैं जिससे कि उनका प्रोडक्शन इतना जादा होता है उसी उतना ही जलशित्र में और उतना कम कॉस्ट प्रोडक्शन में कैसे वो लो प्रोडक्शन लिपाते हैं तो उसके लिए हमें उनके इंवर्मेंट में ट्रेनिंग लेना परेगा वहां के जो टीचर है वहां के जो साइन्टिस्ट है या वहां के जो फार्मर है उनसे ट सकते हैं कैसे अप्लाई करना है कहां अप्लाई कर सकते हैं कि अब कि अपना रुपर आपका ट्रेश में ट्रेश करके करते हैं तो और या फिर आप बंगाल के जो शुफ़ई-शूर कर खुफट तो दोस्तौ, अभी मैं अपको वीडियो के हด मैं आपको अन्ट में बताऊंगा, ठीकिया हुंध थीक है? तो दोस्तो अभी मैं आपको सबसे पहले वायश्त के भारे माताओं तो पेड ट्रेनिंग के लिए आपको फੂर अनुध बारे मताऊंगा ठीक है तो पे ट्रेनिंग के लिए दोस्तों सबसे पहले या तो आप एक काम कर सकते हैं कि आपके आसपास जो भी अच्छे फार्मर है जो बड़े पैमाने पे कर रहे हैं उनसे आप मिले और उनसे ट्रेनिंग ले ले ये एक पहला रास्ता हो सकता है या फिर दूसरा रास्ता है टीफा ट्रेनिंग डॉट कम बोल करके एक वेबसाइट आता है यहां पर जा करके आप अपलाई कर सकते हैं वो चाहे आप बंगाल के लिए करे आंद्रप्रदेश के लिए करे या फिर महराष्ट पंजाब कहीं के लिए भी करे आपको यहां यहीं से अपलाई करना था या फिर वो नहीं इंटर्णिट उतना अच्छा से चला पाते तो उनके लिए मैं एक सज्जेसन जरूर दूँगा कि आप एक काम कर सकते हैं कि आप आपके आस पास जो भी CSC सेंटर है या फिर वसुदा केंद्र है वहां जा करके आप इस वेबसाइट का शिफा ट्रेन है वह समझ जाएंगे और अपलाई करके आपका ट्रेनिंग का सीडूल ले लेंगे ठीक है तो अगर आप खुद से कर सकते हैं तब तो कैसे करना है वह मैं अभी आपको बता रहा हूं कि वेबसाइट पर जाएंगे सिफा ट्रेनिंग डॉट कों पर यहां पर आपको यह ट् पेंगर्ण चल रहा है ठीक है और इस ट्रेनिंग को लेने के लिए आपको यहां से अपलाई करना होगा इस में आपको पैसा प्यां करना है जैसे कि इस ट्रेनिंग के लिए 4,000 रुपर आपका पेंट फिसे लगेगा पांस दिन का यह ट्रेनिंग है अब वहां आपको रह क और खाने पिने का जो ख़्चा लगता है वह डेली काा किन्सवीर के करीब में साहद लगता है वह आपको उतना ख़र्चा अलग सपैगा ठीक है तो यह आप सीफा n.com से कर सकते हैं पेई कर के ठीक है यह हमेशा अपडेट में भते है्न करके अभी आपको यह लिफ्लías सेप्टमबर का दिखा रहा बिच बीच में जैसे कि आते रहता है नया नया शीडूल तो आप चेक करते रहे कि जब भी आपको टाइम मिले उस हिसाब से अपना सीडूल देख करके यहां सीड बुक कर सकते हैं याद रखे दोस्तों इसमें पेमेंट आपको तभी करना है जब हर जगा का नमर या वेश्ट पेमगव का ज्यूफी का नमर है या फिर आंद्रपरदेश का ऋफिस का नमर है इस बbon. हर देख लीजेगा सारा इस जग्के आपको मिल जाएगा तो आप अराम से कॉंटेक्ट करके इटेल में जान सकते dai और भी कुछ आगर आपको जानना हो मश्ली पालन को बढ़ावा देने के लिए हमारा सरकार बहुत इसमें अफ़र्ट लगा रहा है तो उसी करम में मश्ली पालन का ट्रेनिंग दिया जाता है गोवर्मेंट के तरफ से ठीक हैं तो आप अपने जीला के मतस्रिभाग में जाएंगे या फिर आप ऑनलाइन भी अप कब ट्रेनिंग का डेट है वो मुझे बताई और अपना नाम लिखा दीजिए तो आपको वो लोग जब भी वो कभी कभी क्या होता है कि राज के अंदर ट्रेनिंग होता है और कभी कभी बाहर होता है तो आप अपना शिडूल देख लिए कि आपको कहा ट्रेनिंग करना है और उसके बाद आप अपना नाम दर्ज करा देया है। वहाँ पर जो ट्रेनिंग दिया जाएगा उसमें एक रुपय आप से नहीं लिया जाएगा। अगर मालीजी आपको बाहर का ट्रेनिंग दिया जा रहा है। दूसरे राजे का है। उसमें आपको एक रुपय भी देना नहीं है और आपको वापस भी आपके फ्रिजरी वाफिस तक आपको छोड़ देंगे बोलो। ठीक है यह तरीका है फ्री ट्रेनिंग का है। ठीक है। और दोस्तों अब आप घर बैठे मॉवाइल में कैसे फ्री ट्रेनिंग ले सकते हैं। वह भी उडिशा सीफा ओफिस से वह बता रहा हूँ। तो आपको अपने मॉवाइल के प्ले श्टोर में जाकर के यह मतस्य सीटू एप है। उसे आप डाउनलोड कर लेजिए। यह सीफा ओफिस का ही एप है। यहाँ पर आपको उनके दुवारा दिया गया हुआ जो भी ट्रेनिंग है। वुसको रिकाइडी है। इसमें हिंदी में भी है , इंग्लीण कर करते है। इसन आप आप हुआं करक करके लोडियो सकते। तो कैसा लगा वीडियो दोस्तों अगर पत्याब्दपर करें। अगर ओष्टू करें। इस सब्स्राइब कर लें। ताकि इसी तरह का informative वीडियो में बनाता रहात हूं और आपको इसका notification मिलता रहें ठीक है धन्यवाद